नमस्कार, आपका स्वागत है Raaznama T V पे, मैं पूनम आपके साथ।
जम्मू कश्मीर के पूर्व सी एम और डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी के चेयरमैन गुलाम नबी आज़ाद ने कहा है कि लोकसभा चुनाव में भाजपा चार सौ सीट का आंकड़ा पार करती है तो इसके जिम्मेदार इंडिया के वो नेता होंगे जो गठबंधन का नेतृत्व कर रहे हैं। शनिवार को जम्मू के बाहरी इलाके प्रगवाल में गुलाम नबी आज़ाद बैठक के लिए पहुंचे थे। उन्होंने कहा, मैं कोई ज्योतिषी नहीं हूं जो बता सकूं कि लोकसभा चुनाव में भाजपा चार सौ का आंकड़ा पार करेगी या नहीं। ऐसा होता है तो इसका जिम्मेदार इंडिया ब्लॉक ही होगा। उन्होंने ये भी कहा कि मैं न तो कांग्रेस के करीब हूं न ही भाजपा के। अगर भाजपा कुछ भी गलत कर रही है तो मैं उनकी आलोचना करने वाला पहला व्यक्ति हूं। इसी तरह कांग्रेस कुछ भी सही कर रही है तो मैं उनकी तारीफ करता हूं। नौ फरवरी को जम्मू के पूर्व सी एम और नेशनल कॉन्फ्रेंस के उपाध्यक्ष उमर अब्दुल्ला ने कहा था कि एन डी ए इस बार के लोकसभा चुनाव में चार सौ से ज़्यादा जीत सकती है। इस पर नबी ने कहा कि उमर अब्दुल्ला अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में मंत्री थे, उन्हें शायद अपनी पुरानी वफादारी याद होगी। नेशनल कॉन्फ्रेंस इंडिया ब्लॉक में शामिल है। आज़ाद ने कहा कि जब मैं पी वी नरसिम्हा राव की सरकार में पर्यटन मंत्री था तब राव ने मनमोहन सिंह को वित्त मंत्री बनाया था। उनकी उदारीकरण नीतियों ने बाहरी दुनिया के साथ तालमेल बिठाने के लिए उन अर्थव्यवस्थाओं में क्रांति ला दी जो हमसे आगे बढ़ रही थी। मैंने हवाई सेवा में एकाधिकार को खत्म करने के लिए उदारीकरण नीति की भी वकालत की। राव सरकार की शुरू की गई उदारीकरण नीति का मोदी सरकार भी अनुसरण कर रही है। नबी ने कहा कि चौधरी चरण सिंह सबसे बड़े किसान नेता थे। हमने किसी अन्य नेता को उनके कद के बराबर आते नहीं देखा। देश के लिए उनके योगदान को पहचानने से कृषक समुदाय का मनोबल बढ़ेगा। राष्ट्रहित में दोनों नेताओं के काम को स्वीकार करने के लिए प्रधानमंत्री का आभारी हूं। देश हित में कोई काम हुआ तो उसकी सराहना होनी चाहिए और अगर मौजूदा सरकार ऐसा कर रही है तो हमें उसकी तारीफ करनी चाहिए। कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद गुलाम नबी ने सितंबर दो हज़ार बाईस में डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव आज़ाद पार्टी बनाई थी।
इसी के साथ बने रहे Raaznama T V के साथ। धन्यवाद।